उपराजधानी के विकास के लिए करोड़ों की योजनाएं चलाई जा रही है। उड़ान पुलों से लेकर सीमेंट सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है, लेकिन मेंटेनेंस पर किसी का भी ध्यान नहीं है। यही वजह है कि समूचे शहर में ट्रैफिक से लेकर साफ सफाई तक अव्यवस्था का आलम देखने को मिल रहा है। हालांकि कुछ दिनों बाद टेकड़ी उड़ान पुल टूटने वाला है, लेकिन उससे पहले ही हालत खराब हो गई है। उड़ान पुल पर केवल गड्ढे ही नहीं बल्कि कीचड़ भी जमा हो गया है। इस कीचड़ में अब तक कई वाहन चालक फिसलकर गिर चुके हैं।
टेकड़ी उड़ान पुल से पहले मानस चौक पर भी जानलेवा गड्ढे हो गए हैं। आड़े तिरछे ट्रैफिक से बचते बचाते जैसे तैसे उड़ान पुल पर पहुंच भी जाए तो समस्या कम नहीं होती। पुल के बीचों बीच गड्ढे हो गए हैं, वहीं पेड़ों की शाखाएं झुक गई हैं। किनारे हिस्से में मिट्टी और काई जमा हो गई है, वहीं कुछ जगह पर पानी भी जमा हो गया है। इसका मतलब साफ है कि पुल से पानी की निकासी के लिए लगाए गए पाइप जाम हो गए हो। पिछले महीने भर से पानी और कीचड़ जमा होने से अब तक कई वाहन चालक स्लिप होकर गिर चुके हैं। इतना ही नहीं, रात के वक्त तो अक्सर दुर्घटना होती है। पुल से नीचे उतरते ही गड्ढों की भरमार हो गई है। यह गड्ढे डामर रोड पर लगाए गए सीमेंट और गिट्टी मिश्रण की वजह से हुए हैं। मेट्रो का काम चल रहा है, इस वजह से सड़क संकरी हो गई है। सुबह और शाम के वक्त इस मार्ग से गुजरना बेहद मुश्किल हो जाता है। चार पहिया और बस आ जाए तो फिर दो पहिया और ऑटो चालकों की लंबी कतार लग जाती है। श्री मोहिनी कॉम्प्लेक्स से लेकर संविधान चौक पेट्रोल पंप तक यही हालत रहती है। यहाँ तक गड्ढे दिखाई देते हैं। गड्ढों की वजह से दोपहिया वाहन हिचकोले खाते हुए आगे बढ़ते हैं।